Hamas chief Ismail Haniyeh की iran में हुए एक हमले में मौत हो गई है। हानिया iran के राष्ट्रपति मसूद पेजेशकियन के शपथ ग्रहण में शामिल होने तेहरान पहुंचा था। तेहरान में हुए इस हमले की जिम्मेदारी अभी किसी ने नहीं ली है। हालांकि iran की मीडिया इस हमले के पीछे इजराइल का हाथ बता रही है। उधर हमास ने भी अपने चीफ हानिया की मौत पर प्रतिक्रिया दे दी है। हमास से जुड़े शेहाब समाचार आउटलेट ने हमास के अधिकारी मौसा अबू मरज़ौक के हवाले से कहा है कि हत्या कायरतापूर्ण कृत्य है। इतना ही नहीं, हमास ने कहा कि Ismail Haniyeh की मौत बेकार नहीं जाएगी। हमास ने इस हमले का बदला लेने की धमकी दे दी है। आपको बता दें कि iran के रेवोल्यूशनरी गार्ड्स ने बुधवार को तेहरान में Ismail Haniyeh की मौत की पुष्टि कर दी। हमास ने इस हमले के लिए इजराइल को जिम्मेदार ठहरा दिया। दरअसल पिछले साल 7 अक्टूबर को हमास के लड़ाकों ने इजराइल में हमला किया था और इस हमले में 1200 इजरायलियों की मौत हुई थी, जबकि 250 इजरायलियों को बंधक बना लिया गया था। इस हमले के बाद से हमास के टॉप लीडर्स इजराइल के निशाने पर थे। हानिया ने 2019 में गाजा पट्टी छोड़ दी थी और कतर में रह रहा था। गाजा में हमास के शीर्ष नेता याह्या सिनवार हैं, जिसने 7 अक्टूबर के हमले की साजिश रची थी। इससे पहले अप्रैल में हानिया के परिवार पर इजराइल की ओर से हमला किया गया था। इजरायली एयर स्ट्राइक में हानिया के 3 बेटे और 4 पोते मारे गए थे। हमास ने इस हमले को आतंकी कार्रवाई बताया था। कुछ समय पहले Ismail Haniyeh ने कहा था कि इजराइल के साथ इस जंग में उसके परिवार के 60 लोगों की मौत हुई है। इजराइल से इस जंग में फिलिस्तीन में अब तक 38,000 लोग मारे गए हैं। आपको बता दें कि हमास की राजनीतिक शाखा का प्रमुख Ismail Haniyeh ही था, जिसे मार गिराया गया। Ismail Haniyeh की iran में हत्या कर दी गई। iran की सेना iran रेवोल्यूशनरी गार्ड्स ने इसकी पुष्टि कर दी है। Ismail Haniyeh का मारा जाना हमास के लिए बहुत बड़ी शिकस्त है और एक बड़ा झटका इसे माना जा रहा है। अब देखना है कि सिनवार इस हमले के बाद, जो कि धमकी भरे लहजे में कह रहा है कि इस मौत का बदला लिया जाएगा, वो इजराइल के ऊपर क्या एक्शन लेता है। जबकि दुनिया को याद है कि नेतन्याहू ने अमेरिका पहुंचकर सीधे लफ्जों में कहा था कि एक-एक को मौत के घाट उतारा जाएगा। हमास को पूरी तरीके से खत्म करके ही चैन की सांस आईडीएफ और इजराइल लेगा। Video desk, Amar Ujala dot com.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।